Bihar के banka जिला में दूसरे कोरोना संक्रमित की पुष्टि होने के बाद जहां जिले में भय और दहशत का माहौल है, वहीं इससे उत्पन्न परिस्थितियों में जिला प्रशासन की भी चिंताएं काफी बढ़ गई हैं। इस बीच banka जिला अंतर्गत Belhar प्रखंड के जिस बिशनपुर गांव से कोरोना पॉजिटिव केस मिला था, उसके तीन किलोमीटर के दायरे को कंटेनमेंट जोन घोषित करते हुए इलाके को सील कर दिया गया है। जिलाधिकारी सुहर्ष भगत एवं एस पी अरविंद कुमार गुप्ता ने संयुक्त प्रेस ब्रीफिंग में यह जानकारी दी। जिलाधिकारी सुहर्ष भगत ने बताया कि संपूर्ण बिशनपुर गांव और इसके प्रत्येक घर को सैनिटाइज किया जाएगा। साथ ही गांव के चारों ओर तीन किलोमीटर के क्षेत्र को सील कर दिया गया है। इस इलाके में किसी के भी आने जाने पर पाबंदी लगा दी गई है। जिलाधिकारी के अनुसार banka जिला अंतर्गत amarpur प्रखंड के मैनमा तथा Belhar प्रखंड के बिशनपुर गांव से जुड़े उन सत्तर लोगों की पहचान की गई है जो किसी न किसी तरह संक्रमित मरीज की चैन से जुड़े हैं। उनमें से चालीस लोगों की सैंपल जांच में भेजे गए हैं। साथ ही उन्हें banka में आइसोलेशन में रखा गया है। शेष अन्य तीस लोगों को भी अलग अलग स्थानों पर आइसोलेट करते हुए उनके सैंपल कोरोना टेस्ट के लिए भेजने की प्रक्रिया की जा रही है। डी एम ने कहा कि amarpur के मैनमा तथा Belhar के बिशनपुर गांव के मामले की वजह से banka जिले की विशेष रूप से चार प्रखंड amarpur, Belhar, Sambhuganj तथा Fullidumer प्रभावित हुए हैं। इन चारों प्रखंडों में डोर टू डोर स्क्रीनिंग का निर्देश दिया गया है। साथ ही मुंगेर जिले की सीमा से लगे Belhar प्रखंड के सभी गांवों में डोर टू डोर स्क्रीनिंग प्राथमिकता के आधार पर करने का आदेश दिया गया है। बाकी इन सत्तर लोगों में से संबंधित गांवों में भी डोर टू डोर स्क्रीनिंग कराई जा रही है। इस बीच banka जिले की सीमा से लगे झारखंड के देवघर जिला में भी एक और कोरोना पॉजिटिव मरीज के सामने आने के बाद banka जिला प्रशासन जिले के इस हिस्से को लेकर काफी सतर्क हो गया है। जिलाधिकारी ने कहा कि banka जिला के दक्षिणी सीमांत Chandan प्रखंड के जो तीन पंचायत देवघर जिला की सीमा से लगे हैं, वहां डोर टू डोर स्क्रीनिंग कराई जा रही है। साथ ही वहां की स्थितियों पर लगातार नजर रखी जा रही है। साथ ही प्रेस ब्रीफिंग में जिलाधिकारी ने कहा कि banka सदर अस्पताल की बहुआयामी उपयोगिता को देखते हुए कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए अलग से वार्ड की व्यवस्था की जा रही है।
पाया गया, क्या वहाँ पे सीलिंग किया जाएगा?
बिल्कुल किया जाएगा। वहाँ पे सीलिंग, चूँकि वो व्यक्ति जो थे अपने घर गए थे, बीस इक्कीस की सुबह पहुँचे थे और बाईस की शाम तक रहे हैं वहाँ पे, तो वो चिन्हित हो गया है। वहाँ पे एरिया, उनका घर भी चिन्हित हो गया है और वहाँ से जो तीन किलोमीटर का जो हम लोग का कंटेनमेंट जोन बनना है वो भी चिन्हित हो गया है और वहाँ पे सीलिंग का काम भी शुरू कर दिया जा चुका है। तो वहाँ पे कंटेनमेंट का जो पालन है, निर्देश है हम लोग का, हम लोग फॉलो करेंगे। पे पॉजिटिव केस आने के बाद, पॉजिटिव कंफर्म होने के बाद रखा जाएगा। तो एक होटल है वहाँ पे,
मधुबन मधुबन।
एक एक होटल में रखा गया है जहाँ पे लोग पॉजिटिव आने के बाद हम लोग वहाँ शिफ्ट करेंगे, जो कि हॉस्पिटल परिसर से अलग है, जैसा कि निर्देश मिला था हॉस्पिटल परिसर से अलग रखने का। जो भी संदिग्ध केस रहेंगे उनके लिए भी क्वारंटाइन सेंटर का चयन किया गया है और जांच करने का सेंटर भी। तो अब हॉस्पिटल परिसर से इसको अलग कर दिया गया है। अब हॉस्पिटल परिसर में कोरोना से संबंधित जांच हम लोग वहां से शिफ्ट करके एक दूसरे जगह पर शिफ्ट कर रहे हैं और वहीं पे करीब सौ की कैपेसिटी का, सौ सवा सौ की कैपेसिटी का हम लोगों ने वो देखा है, जहाँ पे सिंगल सिंगल रूम्स में जो भी संक्रमित होंगे या।
banka जिला में अब तक हम लोगों के सामने कोरोना नाइन्टीन के दो पॉजिटिव केस सामने आए हैं, जिसमें एक तो हम लोग के जिला में प्रवेश ही नहीं किए थे, वो सीधे हॉस्पिटल में bhagalpur में ही इलाजरत हुए, जहां उनकी जांच के क्रम में ज्ञात हुआ। दूसरा, उनके कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में हम लोग को जानकारी मिली, दो अन्य लोग थे जो banka जिला के थे, उनकी भी जांच कराई गई है, जिनमें एक का रिपोर्ट पॉजिटिव आ गया, दूसरे का अवेटेड है। हम लोग अब ये कहना चाहते हैं कि हम लोग का ये जो ट्रेस हुआ है ये अपने यहाँ से नहीं है, बल्कि दूसरे स्टेट से कोई पीड़ित व्यक्ति आए, उनके संपर्क में आने से ये फैला है।
banka के Rajoun प्रखंड में बिजली के करंट लगने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। Rajoun प्रखंड अंतर्गत तिलकपुर गांव में शुक्रवार की सुबह करंट लगने से एक व्यक्ति की मौत हो गई। मृतक तिलकपुर निवासी सुभाष सिंह का इकलौता पुत्र रंजन कुमार सिंह बताया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार तिलकपुर निवासी रंजन कुमार जैसे ही अपने घर में स्नान करने के लिए मोटर स्टार्ट करने गया तो उसी क्रम में लीकेज तार में सट गया। तभी अचानक विद्युत धारा प्रभावित हुई और उसे जोरदार करंट लग गया। इसके बाद पत्नी की नजर जैसे ही पड़ी तो चिल्लाना शुरू कर दिया। आवाज सुनकर आसपास के लोग पहुंचे और बिजली को ऑफ करके आनन फानन में उसे Rajoun स्वास्थ्य केंद्र लाया गया, जहां डॉक्टरों ने जांच के बाद उसे मृत घोषित कर दिया। इसके बाद मौत की खबर मिलते ही तिलकपुर गांव में कोहराम मच गया। वहीं Rajoun स्वास्थ्य केंद्र पर ग्रामीणों की चित्कार से काफी संख्या में ग्रामीण एकत्र हो गए। पत्नी राखी देवी, मां सुमित्रा देवी, पिता सुभाष सिंह बार बार रोते हुए बेहोश हो जा रहे थे। मृतक को तीन वर्ष का एक पुत्र भी है। घटना की सूचना पाकर मौके पर Rajoun पुलिस एस आई मोहम्मद आफ्ताब, संजय कुमार सुमन दल बल के साथ पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए banka भेज दिया। कोरोना वायरस की संक्रमण से गुलजार रहने वाले amarpur शहर में पूरी तरह से सन्नाटा पसर गया है। आम लोग अपने अपने घरों में रहकर पूरी तरह से लॉकडाउन का पालन करते नजर आ रहे हैं। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी, बी डी ओ सरस्वती कुमारी एवं रेफरल अस्पताल के प्रभारी डॉक्टर अभय प्रकाश चौधरी के नेतृत्व में स्वास्थ्यकर्मी एवं पुलिसकर्मी amarpur प्रखंड के विभिन्न पंचायतों में पहुंचकर आम लोगों को जागरूक करते हुए नजर आ रहे हैं। शनिवार के दिन थानाध्यक्ष एवं स्वास्थ्यकर्मी क्षेत्र के पवई, दोना, संग्रामपुर, गरीबपुर, लक्ष्मीपुर, चिरैया आदि गाँव में पहुंचकर आम लोगों को लॉकडाउन का पालन करते हुए अपने अपने घरों में रहने की अपील की एवं ग्रामीणों को भी किसी भी बाहरी लोगों को गाँव में प्रवेश करने पर अविलंब थाने में सूचना देने की अपील की गई, ताकि वैसे लोगों का अविलंब स्वास्थ्य परीक्षण किया जा सके।
बताते चले, विगत बाईस अप्रैल को क्षेत्र के कौशलपुर गांव में एक युवक को कोरोना पॉजिटिव रिपोर्ट मिलने पर क्षेत्र के आम लोगों में दहशत का माहौल बन गया है। युवक महाराष्ट्र के धारावी से एम्बुलेंस द्वारा bhagalpur पहुंचा था, जहां मायागंज में डॉक्टरों के द्वारा जांच किया गया था। वहीं दूसरी तरफ banka जिला के Belhar बिशनपुर गांव में भी एक युवक में कोरोना पॉजिटिव का लक्षण पाया गया है, जिस कारण आम लोगों में पूरी तरह दहशत फैल गया है। मौके पर थानाध्यक्ष ने बताया कि लॉकडाउन में पूर्ण रूपेण पुलिस प्रशासन आम लोगों के साथ है। अगर कहीं भी लॉकडाउन का उल्लंघन किया जाएगा तो वैसे लोगों को चिन्हित कर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने आम लोगों से अफवाहों पर ध्यान नहीं देने की अपील की। banka जिला में कोरोना पॉजिटिव मरीज मिलने के बाद जिला प्रशासन द्वारा जारी किए गए अलर्ट के मद्देनजर झारखंड की सीमा से सटे panjwara बाजार इलाके में लॉकडाउन के मद्देनजर पुलिस काफी सख्ती बरत रही है। झारखंड से सटे बॉर्डर चेक पोस्ट पर सड़कें बिल्कुल सुनसान नजर आ रही है। सड़क पर लोग बिल्कुल ही दिखाई नहीं दे रहे। पूर्णतः बॉर्डर सील कर क्षेत्र में गतिविधि बिल्कुल ही कम हो गई है और पुलिस की सख्ती के बाद बेवजह घूमने वाले भी सड़क पर नजर नहीं आ रहे हैं। बाल विकास परियोजना के तहत Barahat प्रखंड के panjwara में क्षेत्र में संचालित आंगनबाड़ी केंद्रों में शनिवार को दूसरे दिन सूखे राशन का वितरण पोषक क्षेत्र में आने वाले बालबाड़ी के बच्चों के बीच में हुई। इन बच्चों को ढाई किलो चावल, सवा किलो दाल और चार सौ पचास ग्राम सोयाबीन का वितरण किया गया। मौके पर आंगनबाड़ी केंद्र संख्या एक सौ तिरसठ पर पर्यवेक्षक मोहम्मद अहमद हुसैन, सेविका रानी भारती, जीविका देवी, पिंकी देवी, वहीं केंद्र संख्या चौंतीस पर पर्यवेक्षक विमल कुमार विनोद की मौजूदगी में सेविका विनीता कुमारी और सहायिका संजू देवी ने राशन सामग्री का वितरण किया।